डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं क्लास नाइन्थ के लिए Science सब्जेक्ट को पढ़ते हैं। जो CBSE के स्टूडेंट होंगे इंग्लिश मीडियम में उन्हें आवश्यकता होगी Science का। तो चलिए हम लोग नाइन्थ क्लास CBSE का Science पढ़ते हैं। जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे वो चैप्टर क्या है? मोशन है। तो मोशन में आज हम लोग बहुत ही अच्छा चीज़ सीखने वाले हैं जो आपके न्यूमेरिकल्स में बहुत हेल्पफुल होगा। यानी कि जब आप न्यूमेरिकल्स करेंगे तो उन फार्मूला का, उन डेराइव का आपको बहुत बहुत यूजफुल होगा। तो चलिए हम आज उसको सीखते हैं। तो आज जो टॉपिक में हम लोग सीखेंगे, equation of motion by graphical method. Equation of motion by graphical method. आज हम लोग जो सीखने वाले हैं वो मोशन का इक्वेशन सीख रहे हैं। किसकी सहायता से? तो ग्राफिकल मेथड की सहायता से। सबसे पहले आप ये समझें कि आखिर equation of motion क्या है, equation of motion का मतलब क्या होता है और ये ग्राफिकल मेथड क्या है। तो सबसे पहले इन चीज़ों को आप समझिए कि equation of motion का मतलब हुआ कि मोशन से रिलेटेड इक्वेशन, यानी कि फार्मूला जो हम लोग प्रूफ करेंगे कौन सा मेथड से, ग्राफिकल मेथड से। अब रहा बात कि सर कौन कौन सा फार्मूला है, जरा आप उसको दे दीजिए। तो equation of motion में मोस्टली तीन फार्मूला है। There are three equation of motion. तो उसके नीचे लिखिएगा there are three, mainly three, there are ऐसे लिखिएगा, there are mainly three equation, three equation of motion. यानी कि टोटल अगर बात किया जाए तो equation of motion के कितने इक्वेशन, टोटल मोशन के कितने इक्वेशन है, तीन इक्वेशन है। अब तीनों इक्वेशन क्या क्या है जरा उसको आप देख लीजिए। पहला इक्वेशन है v बराबर u plus A T, दूसरा इक्वेशन है s बराबर u t plus half a t square, और तीसरा इक्वेशन है two A S is equal to V square minus U square. यानी कि टोटल कितने इक्वेशन हो गए, टोटल तीन इक्वेशन हो गए। जी हाँ, आप देख पा रहे होंगे, यानी कि यही तीन इक्वेशन है जो आपका मोशन का इक्वेशन कहलाता है। कोई अगर पूछेगा कि equation of motion बताइए कि कितने तरह का होता है, आप बोलिएगा तीन ही तरह का होता है।
कौन कौन तरह का? एक v बराबर u plus A T, एक दूसरा s बराबर u t plus half A T square, और तीसरा two A S is equal to v square minus U square. देखिए यहाँ माइनस है, टू ए एस बराबर v square minus U square. आपको जो है न्यूमेरिकल बनाने में यही तीन इंपोर्टेंट फार्मूला का यूज होगा, यही equation of motion कहलाता है। अब जरा हम लोग सबके बारे में चर्चा कर लेते हैं, जान लेते हैं कि v क्या है, u क्या है, a क्या है, t क्या है। तो यहाँ लिखेंगे वेयर, वेयर u को हम लोग बोलते हैं initial velocity, initial velocity, v को बोलते हैं फाइनल वेलोसिटी, ठीक है। फिर अगर बात करें t का, तो t होता है टाइम, a का मतलब होता है एक्सेलरेशन और s का मतलब होता है distance travel by an object, यानी कि डिस्टेंस लिख सकते हैं, डिस्टेंस, ठीक है। तो कुल मिलाकर अगर आप देखिएगा तो ये तीन तरह का हम लोगों का इक्वेशन है मोशन का। मोशन से रिलेटेड यही तीन इक्वेशन है। आप तीनों इक्वेशन को बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये तीनों equation of motion. अब इस तीनों में जो यूज हुआ है U, V, T, A, S, सबका मतलब है। U का मतलब इनिशियल वेलोसिटी, V का मतलब फाइनल वेलोसिटी, T मतलब टाइम, A का मतलब एक्सेलरेशन, S का मतलब डिस्टेंस, ठीक है। तो अब ये U, V, T, A, S के बारे में आ गए। अब हम लोग एक चीज़ करने वाले हैं यहाँ पे कि प्रूफ देखने वाले हैं। अक्सर बोला जाता है कि आप प्रूफ करो ये फार्मूला का कि ये फार्मूला आया कहाँ से। आप इस फार्मूले को प्रूफ करो कि ये फार्मूला कैसे प्रूफ होता है, कैसे आता है। यानी कि फार्मूला अभी तो हम लोग याद कर लेंगे, लेकिन अगर सवाल में आएगा कि आप प्रूफ कीजिए, प्रूफ कीजिएगा मतलब फार्मूला को लाइए कि कैसे ये फार्मूला v बराबर u plus A T आता है, ठीक है। तो हम लोग बारी-बारी से इन चीज़ों को, फार्मूला को प्रूफ करेंगे। पहले हम इसको प्रूफ करेंगे, फिर इसको प्रूफ करेंगे, तो या इसको प्रूफ करेंगे। चलिए आइए देखते हैं, आज हम लोग प्रूफ करते हैं फार्मूला v बराबर u plus A T को। तो यहाँ पे अब जो हम लोगों को टॉपिक लिखना है प्रूफ, कौन सी प्रूफ, तो v बराबर u plus A T, ये वाला प्रूफ हम लोग अभी कर रहे हैं, इसीलिए हम इसको टॉपिक बनाए हैं प्रूफ। प्रूफ का मतलब कि कैसे ये फार्मूला आता है, कौन से, कौन चीज़ से, तो by graphical method, by graphical method, यानी कि ग्राफ की सहायता से हम लोग v बराबर u प्लस ए टी को प्रूफ करने वाले हैं, जहां v का मतलब होता है फाइनल वेलोसिटी और u का मतलब इनिशियल वेलोसिटी, a का मतलब एक्सेलरेशन और t का मतलब टाइम। यानी कि जब कोई ऑब्जेक्ट चलना शुरू करता है तब हम लोग उसको बोलते हैं इनिशियल और उसको हम लोग u से सूचित करते हैं। अब वो जो चलते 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 कोई ऑब्जेक्ट अगर रुक जाता है तब उसको हम लोग बोलते हैं फाइनल वेलोसिटी, और फाइनल वेलोसिटी को दिखाते हैं v से। और a का मतलब समझ ही रहे हैं acceleration, change in velocity, change in rate of, rate of change of velocity with unit time, वो हो गया एक्सेलरेशन, और टाइम का मतलब जितना टाइम लिया। चलिए, तो सबसे पहले हम इसको प्रूव करने के लिए ग्राफिकल मेथड में हम लोग वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाते हैं। कुछ बात देखिए याद रखना पड़ता है आपको कि v बराबर u प्लस ए टी अगर बनाना होता है तो ग्राफिकल मेथड से कैसे हम लोग प्रूव करते हैं, तो इसके लिए आपको कुछ चीज़ें याद होना चाहिए। तो आप हम लोग यहाँ पे हम लोग सबसे पहले लिखते हैं sketch, sketch velocity time graph. हम लोग कौन सा ग्राफ स्केच करेंगे, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ स्टार्ट करेंगे, खींचेंगे, स्केच करेंगे। तो एक तरफ हो गया वेलोसिटी, एक तरफ हो गया टाइम। यहाँ पे आप ग्राफ को देखिए अच्छे से, इधर हो गया टाइम, ठीक है, इधर हो गया आपका वेलोसिटी, इधर हो गया वेलोसिटी, इसको और इसको। एक्स एक्सिस के तरफ हो गया हम लोगों का टाइम, इधर एक्स डैश बना देंगे, इधर वाई बना देंगे, इधर वाई डैश बना देंगे, ठीक है। यहाँ तो जीरो हो गया। अब ऐसा मानना है कि यहाँ पे कुछ कुछ ना कुछ टाइम होगा, one second, two second, three second, four second, five second, कुछ ना कुछ होगा। इधर वेलोसिटी कुछ ना कुछ होगा, मान लीजिए यहाँ पे, ठीक है। अब ऐसा माना जा रहा है कि यहाँ से कोई ऑब्जेक्ट चलना स्टार्ट करता है यहाँ से, ठीक है, उसका हम नाम दे देते हैं ए, उसका नाम क्या है, ए। अब वो स्ट्रेट लाइन मोशन में चलता है, स्ट्रेट लाइन मोशन में चलता है। हम और ज़्यादा बड़ा बना देते हैं ये, ठीक है। अब यहाँ जा यू हो, ए हो गया इनिशियल पॉइंट, यहाँ से चलते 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 ऐसा माना जा रहा है कि बी पॉइंट तक वो रुक गया, ठीक है। अब बी पॉइंट तक जहाँ रुका उसके नीचे वाला एक लाइन को हम लोग डॉट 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 से मिला देते हैं, ठीक है। अब डॉट डॉट से मिलाएँगे और इसके सामने वाले को हम लोग इसको भी डॉट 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 से मिला देंगे, ठीक है। देख पा रहे होंगे, इसके सामने वाला को भी डॉट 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 से मिला दिए। अब इसको मिलाने के बाद आप देखिए यहाँ से यहाँ तक, चूंकि ए से चलना स्टार्ट किया था तो यहाँ से यहाँ तक इनिशियल, इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगा ए यू, और वो रुक कहाँ रहा है, यहाँ पे, तो ये किसके सामने है, इसके सामने है, तो हम बोलेंगे कि यहाँ से यहाँ तक हो गया फाइनल वेलोसिटी v, यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी हो गया फाइनल वेलोसिटी। अब इसका नाम दे देते हैं ए, ए हो गया यहाँ पे, यहाँ पे बी हो गया, यहाँ पे आप कर दीजिए सी, ठीक है। और एक और इसके सामने अगर बनाएंगे तो ये हो जाएगा, अपने से नाम दे दीजिए, ये हो जाएगा डी और ये हो जाएगा ई, ठीक है। तो अब सबका नाम हो गया। जरा आप ये समझिए कि यहाँ से जब ए से चलना स्टार्ट किया था तो उसका इनिशियल वेलोसिटी क्या था, यू, और जब वो लास्ट चला गया, लास्ट कहाँ तक गया है, बी तक के, ए से चला बी तक के रुक गया, तो बी तक के रुका तो उसके सामने का वेलोसिटी कितना है, v, यानी कि यहाँ पे ई पॉइंट तक उसका फाइनल वेलोसिटी हो गया ई। और टोटल यहाँ तो टाइम लगा ना, टाइम एक सेकंड लग सकता है, दो सेकंड लग सकता है, तीन सेकंड लग सकता है। यहाँ पे अभी हम लोगों को टाइम लग रहा है टी, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आने में कितना टाइम लग रहा है, टी। तो अब ये ग्राफ बनाने के बाद आप यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि इन ग्राफ, इन ग्राफ, ग्राफ में ओ से लेकर ए तक की दूरी क्या है, ओ से लेकर ए तक की दूरी यू है, इनिशियल वेलोसिटी। ओ से लेकर ई तक की दूरी क्या है, ओ से लेकर ई तक की फाइनल वेलोसिटी v है। और ओ से लेकर सी तक के हम लोग टाइम कितना लग रहा है, टी, ये टाइम लग रहा है टी, ठीक है। अब हम लोग चूंकि सिंस ए का फार्मूला, एसेलरेशन का फार्मूला जानते हैं हम लोग, एसेलरेशन, एसेलरेशन का फार्मूला क्या होता है, rate of change of velocity, rate of change of velocity, rate of change, C H A N G E, change of velocity, velocity और बट्टा में टाइम, यही ना होता है। तो rate of change of velocity का मतलब ये हुआ कि वेलोसिटी में कितना का चेंज आ रहा है, यही ना, वेलोसिटी में कितना का चेंज आ रहा होता है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, जरा हम आपको और अच्छे से दिखाना चाहते हैं।
चूँकि कॉपी खत्म हो गया इसका, हाँ, तो rate of change of velocity बटा टाइम। तो सबसे पहले यहाँ पे आप इसके नीचे ये लिखिएगा कि एक्सेलरेशन को हम लोग किससे सूचित करते हैं फाइनल, तो एक्सेलरेशन हम लोग पढ़ें कि ए से सूचित किया जाता है। अब a is equal to rate of change of velocity का मतलब क्या हुआ कि वेलोसिटी में कितना चेंज आ रहा है। तो एक वेलोसिटी देखिए u है, मतलब O से लेकर A तक है, और एक वेलोसिटी O से लेकर E तक है, तो इसका वेलोसिटी में चेंज कितना का आया, तो O E minus O A और बटा में टाइम कितना लग रहा है इसको, टाइम लग रहा है O से लेकर C तक, तो ओ सी। अब यहाँ से जरा A बराबर ओ ई का फार्मूला क्या होता है, तो ओ ई का फार्मूला यहाँ पे भी है, O से लेकर E तक की डिस्टेंस क्या है, देखिए v है, तो यहाँ ओ ई के जगह पे भी कर दिए। ओ ए का वैल्यू क्या है, तो ओ ए का वैल्यू you है, तो यू कर दिया बट्टा में टी। अब हम लोग जानते हैं ना कि इस ए को ए बटा एक भी लिख सकते हैं, और ए बटा वन लिखेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, तो जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ए को टी से मल्टीपल करेंगे तो कितना होगा ए टी, और v माइनस यू को वन से मल्टीपल करेंगे तो one into v minus U, तो क्या बनेगा यहाँ पे A T is equal to v को भी वन से मल्टीपल करेंगे और यू को भी, तो v माइनस यू ही बचेगा। अब आप जानते हैं ना कि अगर कोई वैल्यू इधर माइनस में होता है तो इधर जाता है तो क्या बनता है, ए टी प्लस में यू बराबर में भी। इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि v बराबर, v बराबर क्या हुआ, u प्लस ए टी, क्योंकि हम लोग प्लस में कैसे भी रख सकते हैं, जैसे दो प्लस तीन भी पाँच होता है और तीन प्लस दो भी मिलके पाँच होता है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप ए टी प्लस यू लिखिए चाहे you plus A T लिखिए। इस तरीके से ये हमें फार्मूला प्रूव्ड हो गया और अब हमको पता चल गया कि v बराबर u प्लस ए टी को कैसे प्रूफ करते हैं। तो इन चीज़ों का आप बार-बार प्रैक्टिस करने से आप भी सीख जाइएगा कि कैसे प्रूफ करते हैं, क्योंकि सवाल में आता है कि v बराबर u प्लस ए टी को प्रूफ कीजिए किसकी मेथड से, तो ग्राफ की मेथड से। तो ग्राफ की मेथड से हम लोग ऐसे ही सॉल्व करते हैं। अब बच गया है डियर फ्रेंड्स हम लोगों का दो गो, एस बराबर U T plus half A T square और एक होता है टू ए एस बराबर V square minus U square. तो ये दोनों इक्वेशन को हम लोग अगले क्लास में प्रूफ करेंगे। तो आज तक के इतना ही, और जब हम लोग का पूरा का पूरा इक्वेशन प्रूफ हो जाएगा, पूरा का पूरा अगर हम लोग प्रूफ कर लेंगे तो सिंपल वे में हम लोग अब न्यूमेरिकल भी पढ़ेंगे कि इसको इस बेसिस पे कैसे हम लोग न्यूमेरिकल बनाएंगे, ठीक है। तो आज के क्लास को इतना ही तक के रहने दीजिए। अगले क्लास में हम इक्वेशन को प्रूफ करेंगे, दोनों इक्वेशन अगले क्लास में प्रूफ हो जाएंगी। जब दोनों इक्वेशन प्रूफ हो जाएंगी तो फिर तीसरे दिन यानी कि कल बीच परसों रोज हम लोग क्या करेंगे, इस पे न्यूमेरिकल्स करेंगे। तो आज के क्लास को इतना ही, धन्यवाद।